दोस्तों नमस्कार, ये है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों भारतीय संविधान एवं राजव्यवस्था के महत्वपूर्ण प्रश्नों के अभ्यास सेट में इस वीडियो में हम सॉल्व करेंगे निर्वाचन आयोग से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों का प्रैक्टिस सेट, जो आपके आगामी परीक्षाओं के सामान्य ज्ञान और सामान्य अध्ययन खंड के लिए बहुत ही उपयोगी है। तो आइए शुरू करते हैं भारतीय संविधान एवं राजव्यवस्था के अंतर्गत निर्वाचन आयोग यानी इलेक्शन कमीशन से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों का प्रैक्टिस सेट। पहला प्रश्न है, भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त को नियुक्त किया जाता है किसके द्वारा? ऑप्शन है आपके लोकसभा द्वारा, प्रधानमंत्री द्वारा, राष्ट्रपति द्वारा या मुख्य न्यायाधीश के द्वारा। तो सही उत्तर ऑप्शन सी, राष्ट्रपति द्वारा। दोस्तों भारतीय संविधान के अनुच्छेद 324 दो के अनुसार भारत के निर्वाचन आयोग के मुख्य चुनाव आयुक्त और अन्य चुनाव आयुक्तों की नियुक्ति संसद द्वारा बनाई गई विधि के अधीन राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। अगला प्रश्न है, bharatkasamvidhan निम्नलिखित अनुच्छेदों में किस एक के अंतर्गत एक निर्वाचन आयोग का प्रावधान करता है? तो आप जानते हैं अनुच्छेद 324 के अंतर्गत। दोस्तों भारतीय संविधान के अनुच्छेद 324 के तहत संसद राज्य विधानमंडलों, राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति पदों के निर्वाचन के अधीक्षण, निदेशन और नियंत्रण के लिए एक निर्वाचन आयोग का प्रावधान किया गया है। अगला प्रश्न है, भारत के मुख्य निर्वाचन आयुक्त की पदावधि कितनी होती है? तो सही उत्तर छह वर्ष या पैंसठ वर्ष की आयु तक, जो भी पहले हो। भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त और अन्य चुनाव आयुक्त अपने पद पर छह वर्ष या पैंसठ वर्ष की आयु तक जो भी पहले हो बने रहते हैं। अगला प्रश्न है, मुख्य चुनाव आयुक्त को पदच्युत किया जा सकता है कैसे? तो आप जान लीजिए उस प्रक्रिया द्वारा जो सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों पर लागू होती है। दोस्तों मुख्य चुनाव आयुक्त को उसी प्रक्रिया द्वारा हटाया जा सकता है जो उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों के लिए वर्णित है। अगले प्रश्न पर आते हैं, निर्वाचन आयुक्त हटाया जा सकता है कैसे? तो सही उत्तर यहाँ पर निर्वाचन आयुक्त की बात की गई है, तो आप जान लीजिए निर्वाचन आयुक्त को मुख्य निर्वाचन आयुक्त के परामर्श पर राष्ट्रपति द्वारा हटाया जा सकता है। निर्वाचन आयुक्त को मुख्य निर्वाचन आयुक्त के परामर्श पर राष्ट्रपति द्वारा हटाया जा सकता है। ऑप्शन सी आपका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, कौन भारत में राजनीतिक दलों को मान्यता प्रदान करता है? तो आप जानते हैं इस प्रश्न का सही उत्तर ईसीआई यानी Election Commission of India यानी भारत का निर्वाचन आयोग। दोस्तों भारत का निर्वाचन आयोग भारत में राजनीतिक दलों को मान्यता प्रदान करता है।
अगला प्रश्न है, राष्ट्रपति का चुनाव किसके द्वारा संचालित किया जाता है? आपको बताना है। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। ऑप्शन है लोकसभा स्पीकर के द्वारा, प्रधानमंत्री कार्यालय द्वारा, संसदीय कार्य मंत्री द्वारा या भारत के निर्वाचन आयोग द्वारा। तो सही उत्तर है राष्ट्रपति चुनाव का जो संचालन है वो भारत के निर्वाचन आयोग के द्वारा किया जाता है। ऑप्शन डी आपका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, निम्न में से किसका संबंध चुनाव आयोग से नहीं है? यहाँ पर आपसे पूछा गया है। चुनाव में अधिसूचना जारी करना, चुनाव चिन्ह का बंटवारा करना, चुनाव की वैधता का निपटारा करना या चुनाव शांतिपूर्ण ढंग से संपन्न कराना। तो सही उत्तर है चुनाव की अधिसूचना जारी करना, ये चुनाव आयोग से संबंधित नहीं है। क्यों? आप जान लीजिए, निर्वाचन आयोग की सिफारिश पर चुनाव की अधिसूचना लोकसभा और राज्यसभा के लिए राष्ट्रपति तथा विधानसभा और विधान परिषद के लिए संबंधित राज्य का राज्यपाल जारी करता है। अगला प्रश्न है, सांसदों की अयोग्यता संबंधी विवाद पर कौन निर्णय देता है? आपको बताना है। राष्ट्रपति, संबंधित संसद, निर्वाचन आयोग या निर्वाचन आयोग के परामर्श से राष्ट्रपति। तो सही उत्तर ऑप्शन डी, निर्वाचन आयोग के परामर्श से राष्ट्रपति। ऑप्शन डी आपका सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों, संविधान के अनुच्छेद 103 के तहत सांसदों की अयोग्यता या निर्हरता संबंधी विवाद का विनिश्चय राष्ट्रपति निर्वाचन आयोग के परामर्श के अनुसार करता है, जबकि दल बदल या दल परिवर्तन के आधार पर निर्हरता संबंधी प्रश्नों का विनिश्चय संविधान की दसवीं अनुसूची के प्रावधानों के तहत सदन के सभापति या अध्यक्ष द्वारा किया जाता है। अगला प्रश्न है, न्यायालय द्वारा अपराधी घोषित किए गए व्यक्ति को चुनाव लड़ने के लिए अयोग्य करार देने का निर्णय किया गया है किसके द्वारा? भारत सरकार द्वारा, सर्वोच्च न्यायालय द्वारा, निर्वाचन आयोग द्वारा या संसद द्वारा? तो सही उत्तर संसद द्वारा, ऑप्शन डी सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों, न्यायालय द्वारा अपराधी घोषित किए गए व्यक्ति को चुनाव लड़ने के लिए अयोग्य करार देने का निर्णय संसद द्वारा किया गया है। संसद द्वारा बनाए गए जन प्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन की धारा आठ तीन के अनुसार यदि किसी व्यक्ति को न्यायालय द्वारा अपराधी करार देते हुए दो वर्ष या अधिक की सजा सुनाई गई है तो वह सजा के दौरान या उसके बाद अगले छह वर्षों की अवधि के लिए चुनाव लड़ने के लिए अयोग्य हो जाता है। अगला प्रश्न है, भारत में मताधिकार और निर्वाचित होने का अधिकार क्या है? मूल अधिकार, नैसर्गिक अधिकार, संवैधानिक अधिकार या विधिक अधिकार? तो इस प्रश्न पर दोस्तों कई बार मंथन हुआ है, कई बार चर्चा भी हुई है, परीक्षाओं में पूछा भी गया है। सही उत्तर मताधिकार और निर्वाचित होने का अधिकार विधिक अधिकार है। तो याद रखिएगा, भारत में मताधिकार और निर्वाचित होने का अधिकार एक विधिक या वैधानिक अधिकार है।
Bye.
अगला प्रश्न है, नवयुवकों द्वारा 18 वर्ष की आयु पर मताधिकार का पहली बार प्रयोग किया गया है किस आम चुनाव में? 18 वर्ष की आयु पर। तो सही उत्तर थोड़ा सा इसमें आपको सोचना पड़ेगा। सही उत्तर उन्नीस सौ नवासी के चुनाव में। क्यों? क्योंकि इकसठवें संविधान संशोधन अधिनियम 1988 के द्वारा मताधिकार की आयु को 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष किया गया था, जो कि 28 मार्च उन्नीस सौ नवासी से प्रभावी हुआ था। और नवयुवकों के द्वारा 18 वर्ष की आयु पर मताधिकार का पहली बार प्रयोग नवंबर उन्नीस सौ नवासी में संपन्न नौवीं लोकसभा के आम चुनाव में किया गया था। अगला प्रश्न है, केंद्र और राज्य की व्यवस्थापिकाओं के लिए मतदान की न्यूनतम उम्र की सीमा 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कब की गई थी? तो सही उत्तर है इकसठवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ नवासी से। दोस्तों आप जान लीजिए कि इकसठवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ नवासी के द्वारा मताधिकार की आयु को 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष किया गया था, जो कि 28 मार्च उन्नीस सौ नवासी से प्रभावी हुआ था। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद लोकसभा और विधानसभा के प्रतिनिधियों के निर्वाचित करने यानी वयस्क मताधिकार का अधिकार प्रदान करता है? ऑप्शन है अनुच्छेद 326, 325, 324 या 323। तो सही उत्तर आपका हो जाएगा अनुच्छेद 326। दोस्तों भारतीय संविधान के भाग 15 के अंतर्गत अनुच्छेद 326 के तहत लोकसभा और प्रत्येक राज्य की विधानसभा के लिए निर्वाचन वयस्क मताधिकार के आधार पर किए जाने का प्रावधान किया गया है। अगला प्रश्न है, दिनेश गोस्वामी समिति का संबंध किससे है? तो सही उत्तर दिनेश गोस्वामी समिति का संबंध जो है ये चुनाव सुधारों पर जो है किया गया था, निर्वाचन सुधारों से संबंधित है दिनेश गोस्वामी समिति का संबंध। तो याद रखिएगा दिनेश गोस्वामी समिति का संबंध दोस्तों ये चुनाव सुधारों से है। तो ऑप्शन बी जो है आपका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, भारत की प्रथम महिला मुख्य निर्वाचन आयुक्त कौन थी? तो कई साथी जानते भी होंगे। सही उत्तर वी एस रमादेवी। और आप जान लीजिए कि भारत की प्रथम महिला मुख्य निर्वाचन आयुक्त वी एस रमादेवी थी। वो 26 नवंबर 1990 से 11 दिसंबर 1990 तक इस पद पर रही थीं। अगला प्रश्न है, उस देश में आनुपातिक प्रतिनिधित्व आवश्यक नहीं है जहां? ऑप्शन है कोई आरक्षित निर्वाचित क्षेत्र है, द्विदलीय प्रणाली विकसित हुई है, पहला आए सब ले जाए फर्स्ट पास्ट पोस्ट पद्धति प्रचलित है और राष्ट्रपति और संसदीय शासन प्रणाली का सम्मिश्रण है। तो सही उत्तर जहां पर द्विदलीय प्रणाली विकसित हुई है वहां पर आनुपातिक प्रतिनिधित्व आवश्यक नहीं है।
आनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली का उद्देश्य समाज के प्रत्येक समूह को समुचित अनुपात में प्रतिनिधित्व उपलब्ध कराना है। जिस देश में मात्र दो दल हैं या द्विदलीय प्रणाली विकसित हुई है, वहाँ पर ये महत्वहीन हो जाती है। एक और महत्वपूर्ण प्रश्न है कि निर्वाचन आयोग जो इलेक्शन कमीशन है अपना, इसको तीन सदस्यीय आयोग किस वर्ष बनाया गया था? तो सही उत्तर 1989 1989 में ऑप्शन सी सही उत्तर हो जाएगा। भारत के निर्वाचन आयोग में मूलतः एक मुख्य निर्वाचन आयुक्त तो होता था। 16 अक्टूबर उन्नीस सौ नवासी को सबसे पहले निर्वाचन आयोग में दो अतिरिक्त निर्वाचन आयुक्तों की नियुक्ति की गई, लेकिन 1 जनवरी 1990 तक ये अपने पद पर रहे। 1 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे को पुनः दो अतिरिक्त निर्वाचन आयुक्तों की नियुक्ति की गई और तब से ये आयोग तीन सदस्यीय हो गया है। तो पहली बार जो है उन्नीस सौ नवासी में निर्वाचन आयुक्त में मुख्य निर्वाचन आयुक्त के अतिरिक्त दो निर्वाचन आयुक्तों की नियुक्ति की गई थी। अगला प्रश्न है, कौन सा चुनाव निर्वाचन आयोग द्वारा संपादित नहीं किया जाता? लोकसभा, राज्यसभा, राष्ट्रपति या स्थानीय निकायों का? तो सही उत्तर स्थानीय निकायों का। कैसे? तो संसद, राज्य विधानमंडल और राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति का चुनाव संविधान के अनुच्छेद 324 के तहत निर्वाचन आयोग द्वारा किया जाता है, जबकि अनुच्छेद दो के और दो जेड ए के तहत पंचायतों और नगर पालिकाओं का चुनाव राज्य निर्वाचन आयोग के द्वारा किया जाता है। अगला प्रश्न है, नेशनल वोटर्स डे किस तिथि को मनाया जाता है? तो सही उत्तर 25 जनवरी, ऑप्शन सी। दोस्तों, राष्ट्रीय मतदाता दिवस या नेशनल वोटर्स डे 25 जनवरी को मनाया जाता है। भारत निर्वाचन आयोग की स्थापना के उपलक्ष्य में और लोकतांत्रिक प्रक्रिया में मतदाताओं और युवाओं की भागीदारी बढ़ाने के लिए ये दिन 25 जनवरी 2011 से शुरू किया गया था। अगला प्रश्न है, आनुपातिक प्रतिनिधित्व की व्यवस्था निर्वाचन क्रिया प्रणाली के रूप में सुनिश्चित करती है क्या? तो आप जानते हैं ये जो है अल्पसंख्यकों के प्रतिनिधित्व को सुनिश्चित करती है। ऑप्शन डी आपका सही उत्तर है। दोस्तों, आनुपातिक प्रतिनिधित्व की व्यवस्था निर्वाचन क्रिया प्रणाली में अल्पसंख्यकों का प्रतिनिधित्व सुनिश्चित करती है। अगला प्रश्न है, भारत में मतदान के लिए प्रयोग की जाने वाली मशीन वीवीपैट का संस्करण क्या है? M one, Z one, M three या जेड थ्री? तो सही उत्तर एम थ्री ऑप्शन सी। दोस्तों याद रखिएगा, पारदर्शी व्यवस्था की आधिकारिक पुष्टि के लिए निर्वाचन आयोग द्वारा voter verified paper audit trail यानी वीवीपैट का प्रयोग हो रहा है। वर्तमान समय में वीवीपैट युक्त ईवीएम एम टू एम थ्री संस्करण आयोग द्वारा प्रयोग में लाया जा रहा है। ऑप्शन सी आपका सही उत्तर है।
अगला प्रश्न है, भारत में सर्वप्रथम सामान्य चुनाव आयोजित हुए थे किस वर्ष में? उन्नीस सौ उनचास, पचास, पचास इक्यावन, इक्यावन बावन या उन्नीस सौ छप्पन सत्तावन में? तो सही उत्तर क्या हो जाएगा? उन्नीस सौ इक्यावन बावन में प्रथम सामान्य चुनाव आयोजित हुए थे। भारत में लोकसभा के लिए पहला निर्वाचन उन्नीस सौ इक्यावन बावन में कराया गया। तेरह मई उन्नीस सौ बावन को लोकसभा का पहला अधिवेशन शुरू हुआ था। अगला प्रश्न है, भारत के प्रथम चुनाव आयुक्त कौन थे? तो सही उत्तर सुकुमार सेन भारत के प्रथम चुनाव आयुक्त थे। अगला प्रश्न है, मतदाताओं की सर्वाधिक संख्या वाला राज्य कौन सा है? आपको बताना है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है ये। ऑप्शन है उत्तर प्रदेश, बिहार, राजस्थान या गुजरात। तो सही उत्तर उत्तर प्रदेश मतदाताओं की सर्वाधिक संख्या वाला राज्य है और जनसंख्या के दृष्टिकोण से भी ये देश का सबसे बड़ा राज्य है। अगला प्रश्न है, चुनाव क्षेत्र में प्रचार प्रसार या प्रचार अभियान बंद हो जाता है कब? ऑप्शन है मतदान के एक दिन पूर्व, मतदान प्रारंभ होने के 48 घंटे पूर्व, मतदान प्रारंभ होने के 36 घंटे पूर्व या मतदान समाप्त होने के 48 घंटे पूर्व। तो सही उत्तर है मतदान समाप्त होने के 48 घंटे पूर्व। यानी आप देख सकते हैं दोस्तों, किसी भी चुनाव क्षेत्र में मत, प्रचार अभियान मतदान समाप्त होने के समय से 48 घंटे पूर्व बंद हो जाता है। अगला प्रश्न है, भारत में आम चुनाव किस सिद्धांत पर आधारित है? आनुपातिक प्रतिनिधित्व, प्रादेशिक प्रतिनिधित्व, कार्यात्मक प्रतिनिधित्व या सामान्य प्रतिनिधित्व? तो सही उत्तर प्रादेशिक प्रतिनिधित्व, ऑप्शन बी। दोस्तों, भारत में जो जनरल इलेक्शन या आम चुनाव होते हैं, ये सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार के आधार पर प्रादेशिक प्रतिनिधित्व प्रणाली पर आधारित होते हैं। अगला प्रश्न है, लोकसभा के सदस्यों के चुनाव में किस विधि को प्रयोग किया जाता है? सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व, वृत्तिगत प्रतिनिधान, आनुपातिक प्रतिनिधित्व या भूभागीय प्रतिनिधित्व? तो याद रखिएगा दोस्तों, महत्वपूर्ण प्रश्न है भूभागीय या वहाँ पर ऊपर में जो प्रश्न है प्रादेशिक प्रतिनिधित्व, तो सही उत्तर भूभागीय प्रतिनिधित्व हो जाएगा। लोकसभा के सदस्यों के चुनाव में भूभागीय प्रतिनिधित्व को अपनाया जाता है क्योंकि प्रत्येक राज्य को लोकसभा में स्थानों का आवंटन ऐसी रीति से किया जाता है कि स्थानों की संख्या में उस राज्य की जनसंख्या का अनुपात सभी राज्यों के लिए यथासाध्य एक रहे। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से क्या एक सदस्यीय निर्वाचन क्षेत्र पद्धति की विशेषता है?
ये पद्धति प्रतिनिधियों के लिए काफ़ी किफ़ायती है। इस पद्धति में गोलमाल करना संभव नहीं है। इससे विधानमंडल में स्थिर बहुमत प्राप्त होता है और उम्मीदवार को चुनाव संबंधी खर्च कम करना पड़ता है। तो सही उत्तर, इससे विधानमंडल में स्थिर बहुमत प्राप्त होता है एक सदस्यीय निर्वाचन क्षेत्र पद्धति में। दोस्तों, आप जान लीजिए कि जिन निर्वाचन क्षेत्रों से एक सदस्य चुना जाता है उसे एक सदस्यीय निर्वाचन क्षेत्र कहते हैं। एक सदस्यीय निर्वाचन क्षेत्र में राजनीतिक दलों की संख्या सीमित होने के कारण एक दल की अस्थायी सरकार बनाने की संभावना प्रबल होती है। अगला प्रश्न है, भारत की संसद द्वारा दल बदल विरोधी कानून किस वर्ष पारित किया गया था? तो सही उत्तर आपका 1985 यानी 1985 में, ऑप्शन बी आपका सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों, वर्ष 1985 के बावनवें संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा राजनीतिक दल बदल पर प्रतिबंध लगाया गया था। इस संशोधन के तहत संविधान में एक नई अनुसूची, दसवीं अनुसूची जोड़कर दल बदल के आधार पर निर्हरता यानी डिस्क्वालिफिकेशन संबंधी प्रावधान दिए गए हैं। अगला प्रश्न है, कौन प्रतिनिधिक सरकार उपबंधित करता है? सरकार का अध्यक्षात्मक रूप, अप्रत्यक्ष लोकतंत्र, प्रत्यक्ष लोकतंत्र या लोकतंत्र? तो सही उत्तर अप्रत्यक्ष लोकतंत्र प्रतिनिधिक सरकार उपबंधित करता है। दोस्तों, अप्रत्यक्ष लोकतंत्र प्रतिनिधित्व सरकार उपबंधित करता है। इस शासन व्यवस्था में निर्णय लेने का कार्य जनता द्वारा निर्वाचित प्रतिनिधियों के माध्यम से किया जाता है। अगला प्रश्न है, क्षेत्रफल की दृष्टि से निम्नलिखित में से कौन सा संसदीय चुनाव क्षेत्र सबसे बड़ा है? बाड़मेर राजस्थान, अरुणाचल पश्चिम अरुणाचल प्रदेश, लद्दाख जम्मू और कश्मीर या उत्तराखंड पूर्व उत्तराखंड? तो सही उत्तर लद्दाख जम्मू और कश्मीर। दोस्तों, आप जान लीजिए कि भारत के संसदीय चुनाव क्षेत्रों में क्षेत्रफल की दृष्टि से लद्दाख सबसे बड़ा चुनाव क्षेत्र है, लक्षद्वीप सबसे छोटा चुनाव क्षेत्र है। तो सही उत्तर ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला प्रश्न है, भारत का दूसरा मुख्य निर्वाचन आयुक्त कौन था? आपको बताना है। तो सही उत्तर के वी के सुंदरम, ऑप्शन सी सही उत्तर आपका हो जाएगा। के वी के सुंदरम भारत के दूसरे मुख्य निर्वाचन आयुक्त थे। अगला प्रश्न है दोस्तों, नीचे दिए गए तथ्यों पर विचार कीजिए। देखिए, नीचे दिए गए तथ्यों पर विचार कीजिए। दो कथन यहाँ पर दिए गए हैं, इसमें से आपको बताना है कि कौन सा कथन सही है। भारत के प्रथम मुख्य निर्वाचन आयुक्त सुकुमार सेन थे, बिल्कुल सही है। भारत की पहली महिला मुख्य निर्वाचन आयुक्त रमा देवी थीं, बिल्कुल सही। एक और दो दोनों ही कथन सही हैं, ऑप्शन सी आपका सही उत्तर हो जाएगा। भारत के वर्तमान या पच्चीसवें मुख्य निर्वाचन आयुक्त राजीव कुमार हैं, जो कि 15 मई 2022 से हैं।
अगला प्रश्न है, मताधिकार एक प्रकार से क्या है? प्रतिनिधियों के चयन की प्रक्रिया। दूसरा है, जो वोट देने वाले प्रतिनिधि के लिए क्षेत्र की इकाई की संरचना करता है, सर्वव्यापक प्रौढ़ विशेषाधिकार, या एक विधि है जिसमें वोटर अपना वोट देने के लिए अधिकार का प्रयोग करता है। तो सही उत्तर ऑप्शन डी हो जाएगा दोस्तों। देखिए, मताधिकार एक प्रकार से विधि है जिसमें वोटर या मतदाता अपना मत देने के अधिकार का प्रयोग करता है। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय राजनीतिक दल वह होता है जिसने पड़े कुल मतों का छह प्रतिशत प्राप्त कर लिया हो कहाँ पर? दो या अधिक राज्यों में, राजधानी में, चार या अधिक राज्यों में या सभी राज्यों में? तो सही उत्तर है चार या अधिक राज्यों में पड़े कुल मतों का छह प्रतिशत प्राप्त कर लिया गया हो। दोस्तों, चुनाव चिन्ह आरक्षण आवंटन उन्नीस सौ अड़सठ के द्वारा राष्ट्रीय दल और राज्य स्तरीय दलों की मान्यता के मापदंड निर्धारित किए गए हैं। राष्ट्रीय दल के लिए जो मापदंड हैं उसमें राजनीतिक दल ने अंतिम लोकसभा या राज्य विधानसभा चुनाव में चार या अधिक राज्यों में कुल वैध मतों में से छः प्रतिशत मत प्राप्त किए हों और चार लोकसभा सीटें जीती हों, या उस राजनीतिक दल को तीन अलग अलग राज्यों में लोकसभा की सीटों में से दो प्रतिशत सीटें मिली हों, या फिर वह राजनीतिक दल चार या अधिक राज्यों में राज्य स्तरीय दल के रूप में मान्यता प्राप्त हो, तब उस पार्टी को राष्ट्रीय दल के रूप में मान्यता दी जाती है। अगला प्रश्न है, सांविधानिक राजसी का अर्थ क्या है? तो सही उत्तर, सांविधानिक राजसी का अर्थ संविधान द्वारा प्राप्त शक्ति के अनुसार राजा के द्वारा शक्तियों का प्रयोग है। दोस्तों, संवैधानिक राजसी या राजशाही का अर्थ एक ऐसी सरकार से है जहां राजा संवैधानिक तौर पर राज्य का प्रमुख होता है। संवैधानिक राजशाही का प्रमुख उदाहरण ब्रिटेन में देखने को मिलता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि तीन कथन हैं, इसमें से कौन से कथन सही हैं आपको बताना है कूट के आधार पर। तो देखिए, पहला है कि भारत के निर्वाचन आयोग के मुख्य निर्वाचन आयुक्त को उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश के वेतन के बराबर वेतन का संदाय किया जाता है, बिल्कुल सही है। दूसरा है, भारत के निर्वाचन आयोग के मुख्य निर्वाचन आयुक्त का कार्यकाल पद ग्रहण करने की तारीख से छः वर्ष की अवधि या पैंसठ वर्ष की आयु जो भी पहले हो आता है तब तक होगा, बिल्कुल सही है। एक चुनाव आयुक्त किसी भी समय मुख्य चुनाव आयुक्त को संबोधित स्वहस्ताक्षरित लेख द्वारा अपना पद त्याग कर सकते हैं, तो ये सही नहीं है। एक और दो आपके सही हैं कथन, यहाँ पर ऑप्शन ए आपका सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों आप जान लीजिए, कि भारत के निर्वाचन आयोग में वर्तमान में मुख्य निर्वाचन आयुक्त और दो अन्य निर्वाचन आयुक्त होते हैं। इनकी नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। मुख्य निर्वाचन आयुक्त और निर्वाचन आयुक्तों का दर्जा भारत के उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों का होता है और उन्हें उनके समतुल्य ही वेतन और लाभ मिलते हैं। मुख्य निर्वाचन आयुक्त और निर्वाचन आयुक्तों का कार्यकाल पद ग्रहण करने की तारीख से छः वर्ष की अवधि या पैंसठ वर्ष की आयु तक जो भी पहले हो तब तक होता है। कथन एक और दो सही है। तीसरा कथन दोस्तों सही नहीं है, क्योंकि एक निर्वाचन आयुक्त किसी भी समय राष्ट्रपति न कि मुख्य निर्वाचन आयुक्त को संबोधित स्वहस्ताक्षरित लेख द्वारा अपना पद त्याग कर सकते हैं। निर्वाचन आयुक्त अपना इस्तीफा राष्ट्रपति को संबोधित करते हैं, क्योंकि राष्ट्रपति ही उनकी नियुक्ति करते हैं। अगले प्रश्न पर आते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा कार्य निर्वाचन आयोग के कार्य क्षेत्र में नहीं आता है? भारत के प्रधानमंत्री का चुनाव करना, भारत के राष्ट्रपति का चुनाव करना, राजनीतिक दलों को मान्यता प्रदान करना या राजनीतिक दलों को चुनाव चिन्ह नियत करना। तो सही उत्तर भारत के प्रधानमंत्री का चुनाव करना। दोस्तों, भारत के प्रधानमंत्री का चुनाव करना निर्वाचन आयोग के कार्य क्षेत्र में नहीं आता है, क्योंकि अनुच्छेद पचहत्तर एक के अनुसार प्रधानमंत्री की नियुक्ति राष्ट्रपति करते हैं और अन्य मंत्रियों की नियुक्ति राष्ट्रपति प्रधानमंत्री की सलाह पर करते हैं। अगला प्रश्न है, यहाँ पर देखिए, भारत के संदर्भ में चार कथन यहाँ पर दिए गए हैं। इनके आधार पर आपको बताना है कि कौन सा कथन इसमें या कौन सा जो कूट है आपका सही है। देखिए, मुख्य चुनाव आयुक्त और अन्य चुनाव आयुक्तों को समान अधिकार प्राप्त हैं, परंतु मिलने वाले वेतन में असमानता है, ये आपका सही नहीं है। मुख्य चुनाव आयुक्त वही वेतन पाने का हकदार है जितना उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश को दिया जाता है, बिल्कुल सही है। और मुख्य चुनाव आयुक्त को उच्चतम न्यायालय के किसी न्यायाधीश को हटाने के तरीके और कारणों के अतिरिक्त किसी अन्य तरीके और कारण से उसके पद से नहीं हटाया जा सकता, बिल्कुल सही है। और चुनाव आयुक्त का कार्यकाल उनके पदभार संभालने की तारीख से पाँच वर्ष अथवा उनके बासठ वर्ष की आयु प्राप्त कर लेने के दिन से जो पहले होता है वो होता है, तो ये गलत है। दो एक गलत है, दो सही है और तीन सही है। तो सही उत्तर दो और तीन सही है, ऑप्शन बी आपका सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों, आप जान लीजिए कि जो मुख्य चुनाव आयुक्त और अन्य चुनाव होते हैं अपने पद पर छः वर्ष या अधिकतम पैंसठ वर्ष की आयु तक बने रख सकते हैं, जो भी पहले होता है। मुख्य चुनाव आयुक्त और अन्य चुनाव आयुक्तों के अधिकार, वेतन, भत्ते आदि समान हैं और उन्हें वही वेतन मिलता है जो उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश को प्राप्त होता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कथन यहाँ पर जो कूट हैं उसमें दो और तीन आपके सही आ रहे हैं।
अगला प्रश्न कथन और कारण से संबंधित है। कथन है संसद तथा राज्य विधानमंडलों के स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव कराने की शक्तियां एक स्वतंत्र इकाई यानी निर्वाचन आयोग को दी गई हैं, बिल्कुल सही है। कारण है निर्वाचन आयुक्तों को पद से हटाने का अधिकार कार्यपालिका के पास है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो है सही है, लेकिन लेकिन आ, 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 ये आ, कारण नहीं है। ए और आर दोनों सही हैं, किंतु आर ए का सही स्पष्टीकरण नहीं है। ऑप्शन बी आपका सही उत्तर है। दोस्तों आप जान लीजिए कि देखिए भारत का निर्वाचन आयोग जो है एक तीन सदस्यीय आयोग है और आप जान लीजिए कि भारतीय संविधान के अनुच्छेद 324 के अंतर्गत संसद और विधानमंडलों के निर्वाचन और निष्पक्ष चुनाव के लिए एक स्वतंत्र चुनाव आयोग का गठन किया गया है। दूसरी बात यह है जो यहाँ पर कहा गया है कि आ, मुख्य निर्वाचन आयुक्त को हटाने का अधिकार विधायिका को है, लेकिन निर्वाचन आयुक्तों यानी मुख्य निर्वाचन आयुक्त को छोड़कर हटाने के लिए इस प्रक्रिया की आवश्यकता नहीं है। इन्हें मुख्य निर्वाचन आयुक्त की सिफारिश पर राष्ट्रपति अपनी कार्यपालिका शक्ति का प्रयोग करके हटा सकते हैं। तो कारण आर भी सही है, लेकिन इस आधार पर ये कथन की व्याख्या नहीं करता है। अगला प्रश्न है, भारत के निर्वाचन आयोग के निम्नलिखित में से कौन से कृत्य हैं? यहाँ पर तीन आपके दिए गए हैं, इसमें से सही कूट का प्रयोग करके बताना है कि भारत के निर्वाचन आयोग के कौन से कृत्य हैं। लोकसभा के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष तथा राज्यसभा के सभापति के पदों के लिए निर्वाचन कराना सही नहीं है। नगरपालिकाओं और नगर निगमों के लिए निर्वाचन कराना ये भी सही नहीं है। निर्वाचनों से उत्पन्न सभी संदेहों और विवादों का निर्णयन, तो कोई भी इसमें से सही नहीं है। ऑप्शन डी आपका सही उत्तर हो जाएगा, कोई नहीं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यहाँ पर कथन, तीन कथन और उसके बाद कूट दिए गए हैं, इनके आधार पर आपको बताना है कि कौन सा कथन इसमें सही है। तो यहाँ पर देखिए आप, भारत का निर्वाचन आयोग पांच सदस्यीय निकाय है, गलत है। संघ का गृह मंत्रालय आम चुनाव और उपचुनाव दोनों के लिए चुनाव कार्यक्रम तय करता है, गलत है। निर्वाचन आयोग मान्यता प्राप्त राजनीतिक दलों के विभाजन विलय से संबंधित विवाद निपटाता है। तो केवल और केवल तीन आपका सही है, ऑप्शन डी सही उत्तर हो जाएगा।
अगले प्रश्न पर आते हैं, भारत में विविध निर्वाचनों के लिए निम्नलिखित में से कौन सी निर्वाचन प्रणालियाँ स्वीकृत की गई हैं, आपको बताना है। यहाँ पर देखिए कि वयस्क मताधिकार के आधार पर प्रत्यक्ष निर्वाचन प्रणाली बिल्कुल सही, एकल संक्रमणी मत के द्वारा आनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली सही है, आनुपातिक प्रतिनिधित्व की सूची प्रणाली नहीं, अप्रत्यक्ष निर्वाचन की संचयी प्रणाली गलत। तो यहाँ पर भारत में विविध निर्वाचनों के लिए वयस्क मताधिकार के आधार पर प्रत्यक्ष निर्वाचन प्रणाली और एकल संक्रमणी मत के द्वारा आनुपातिक प्रतिनिधित्व की प्रणाली अपनाई गई है। एक और दो सही हैं, ऑप्शन ए आपका सही उत्तर हो जाएगा। भारत में निर्वाचन के प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष दोनों ही निर्वाचन प्रणालियाँ अपनाई गई हैं। राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, राज्यसभा और विधान परिषदों के लिए जो निर्वाचन है एकल संक्रमणी मत प्रणाली के द्वारा आनुपातिक प्रतिनिधित्व के द्वारा किया जाता है, जबकि लोकसभा और राज्य विधानसभाओं के चुनाव वयस्क मताधिकार के आधार पर प्रत्यक्ष ढंग से संपन्न किए जाते हैं। अगला प्रश्न है, यदि किसी राज्य विधानसभा के निर्वाचन में निर्वाचित घोषित होने वाला प्रत्याशी अपनी निक्षिप्त राशि या जमानत राशि खो देता है तो उसका अर्थ क्या होगा? तो सही उत्तर है, निर्वाचन लड़ने वाले प्रत्याशियों की संख्या बहुत अधिक थी। दोस्तों आप जान लीजिए, प्रत्येक उम्मीदवार को निर्वाचन में जमानत राशि रखनी पड़ती है और यदि वह कुल पड़े वैध मतों का न्यूनतम एक बटे छः भाग नहीं प्राप्त कर पाता है तो वह राशि खो बैठता है। यदि चुनाव लड़ने वाले प्रत्याशियों की संख्या काफ़ी अधिक हो तो ऐसा संभव हो सकता है। अगला प्रश्न कथन और कारण से संबंधित है। देखिए, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों, ये आपके कथन और कारण से संबंधित है। कथन है कि चुनाव की घोषणा होते ही राजनीतिक दलों को आदर्श आचार संहिता का पालन करना होता है, बिल्कुल सही है। आदर्श आचार संहिता को संसद ने अधिनियमित किया था, ये सही नहीं है। तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा ए सही है लेकिन आर गलत है, ऑप्शन सी आपका सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। आप जान लीजिए कि आदर्श आचार संहिता राजनीतिक दलों तथा उम्मीदवारों के मार्गदर्शन के लिए मानदंडों का दस्तावेज है जो उनके आचरण और व्यवहार को नियंत्रित करता है। यह राजनीतिक दलों की सहमति से विकसित किया जाता है और उन पर बाध्यकारी होता है। आदर्श आचार संहिता निर्वाचन आयोग द्वारा निर्मित की जाती है और यह निर्वाचन आयोग द्वारा चुनाव की तिथियों की घोषणा संबंधी प्रेस विज्ञप्ति जारी होने के समय से लागू होती है और पूरे चुनाव तक प्रभावी रहती है। भारत संघ बनाम हरबंस सिंह जलाल और अन्य इस मामले से स्पष्ट है कि कथन ए सत्य है लेकिन आर गलत है।
अगला प्रश्न है कि राज्य विधानमंडलों के निर्वाचन के लिए जो सिद्धांत है उसमें क्या-क्या चीज़ें शामिल हैं आपको बताना है। यह वयस्क मताधिकार के आधार पर होंगे। प्रत्येक क्षेत्रीय निर्वाचन क्षेत्र के लिए केवल एक निर्वाचक सूची होगी। धर्म, प्रजाति, लिंग आदि के लिए निर्वाचक सूची बनाने में कोई स्थान नहीं होगा। राजनीतिक दलों को अपने स्वयं के मानक स्थापित करने की स्वतंत्रता होगी। तो आप जान लीजिए कि ये चारों ही कथन आपके सही हैं राज्य विधानमंडलों के निर्वाचन के संबंध में। तो सही उत्तर ऑप्शन डी हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निर्गम मत सर्वेक्षण के विषय में कौन सा कथन सही है? निर्गम मत सर्वेक्षण यानी एग्जिट पोल के बारे में कौन सा कथन सही है आपको बताना है। तो सही उत्तर है एग्जिट पोल सर्वेक्षण अभिव्यक्ति का प्रयोग मतदाताओं के उस निर्वाचनेतर सर्वेक्षण को व्यक्त करता है जिससे ये पता चले कि मतदाताओं ने अपने मताधिकार का प्रयोग किस प्रत्याशी के पक्ष में किया है। ऑप्शन ए आपका सही उत्तर है। एग्जिट पोल वह पद्धति है जिसमें मतदान के तुरंत बाद ये पता लगाया जाता है कि मतदाताओं ने किस प्रत्याशी या दल के पक्ष में अपने मताधिकार का प्रयोग किया, जबकि जनमत सर्वेक्षण मतदान के पहले ही चुनाव के संबंध में जनता की राय जानने के लिए विभिन्न एजेंसियों द्वारा किया जाता है। अगला प्रश्न है, लोकसभा और विधानसभा में सीटों के आरक्षण से संबंधित निम्नलिखित कथनों को पढ़िए और सही विकल्प को चुनिए। तो यहाँ पर आपके पास तीन कथन दिए गए हैं, इसमें से आपको बताना है कि कौन सा कथन सही है। लोकसभा की पाँच निर्वाचन सीटों में से चौरासी सीटें अनुसूचित जाति और चौवालीस सीटें अनुसूचित जनजातियों के लिए आरक्षित हैं, तो ये गलत है। किसी निर्वाचन क्षेत्र को आरक्षित करने का निर्णय परिसीमन आयोग द्वारा लिया जाता है, बिल्कुल सही है। और परिसीमन आयोग की नियुक्ति लोकसभा स्पीकर द्वारा की जाती है, ये गलत है। तो एक और तीन आपके गलत हैं, दो सही है। कथन एक और तीन गलत हैं लेकिन दो सही हैं। ऑप्शन सी आपका सही उत्तर हो जाएगा। आप देख सकते हैं दोस्तों, वर्ष 2008 के परिसीमन के तहत वर्तमान में लोकसभा की कुल पाँच निर्वाचन सीटों में चौरासी सीटें अनुसूचित जातियों के लिए और सैंतालीस सीटें अनुसूचित जनजातियों के लिए आरक्षित हैं। कथन एक सही नहीं है। परिसीमन आयोग का गठन संविधान के अनुच्छेद बयासी के तहत संसद द्वारा बनाई गई विधि के अधीन केंद्र सरकार द्वारा किया जाता है और किसी निर्वाचित क्षेत्र के सीमांकन और उसे आरक्षित करने का निर्णय परिसीमन आयोग के द्वारा लिया जाता है। तो केवल कथन दो सही है, कथन तीन गलत है।
अगला प्रश्न, परिसीमन आयोग के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और दिए गए कोड से सही उत्तर का चयन करिए। पहला है, परिसीमन आयोग के आदेशों को किसी न्यायालय में चुनौती नहीं दी जा सकती, बिल्कुल सही है। और दूसरा है कि परिसीमन आयोग के आदेश जब लोकसभा अथवा राज्य विधानसभा के सम्मुख रखे जाते हैं तब उन आदेशों में कोई संशोधन नहीं किया जा सकता, बिल्कुल सही। तो एक और दो दोनों सही हैं, ऑप्शन सी आपका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न और इस वीडियो का आखिरी प्रश्न है, नीचे दो कथन दिए गए हैं, कथन और कारण। तो इसके आधार पर आपको बताना है कि कौन सा उत्तर सही है। कथन है कि आनुपातिक प्रतिनिधित्व की प्रणाली अल्पसंख्यकों के प्रतिनिधित्व की समस्या का कुछ हद तक समाधान कर सकती है, बिल्कुल सही है। कारण है आनुपातिक प्रतिनिधित्व की प्रणाली निर्जातीयता, लिंग हितों और विचारधाराओं पर आधारित सभी प्रकार के समूहों के यथोचित प्रतिनिधित्व को सुलभ बनाती है। तो बिल्कुल सही, कथन और कारण दोनों सही है और कारण कथन की सही व्याख्या करता है। दोस्तों, आनुपातिक प्रतिनिधित्व की व्यवस्था निर्वाचन क्रिया प्रणाली के रूप में अल्पसंख्यक समूहों का उनकी संख्या के अनुपात में यथोचित प्रतिनिधित्व सुनिश्चित करती है। इस प्रणाली से सभी वर्गों का समुचित प्रतिनिधित्व सुनिश्चित होता है। कथन और कारण दोनों सही हैं और कारण कथन की सही व्याख्या भी करता है। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो भारतीय संविधान और राज्य व्यवस्था से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों के अंतर्गत। इसमें हमने निर्वाचन आयोग यानी इलेक्शन कमीशन से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को सॉल्व किया, जो आपके आगामी विभिन्न परीक्षाओं के सामान्य ज्ञान और सामान्य अध्ययन के साथ विभिन्न आयोगों द्वारा राजनीति विज्ञान और नागरिक शास्त्र विषय से आयोजित की जाने वाली अध्यापक भर्ती परीक्षाओं के लिए भी बहुत ही उपयोगी है। आप इन प्रश्नों को तैयार कर लीजिएगा। वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan For Civil Services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।